पूरणपूर की ग्राम सुआ बोज में बोज के ग्राम प्रधान वरोजगार सेवक वर ग्राम पंचायत अधिकारी मिर्तक लोगों के नाम पर आई लाबों को मिल बाट कर आपस में खा लेते हैं जबकि पीडित अशुक कुमार के पिता की मौत पूर्व में हो चुकी है पीडित अशुक कुमार वदीपक सरोज ने कई बार अधिकारियों से शिकायत की लेकिन आज तक कोई कारवाई नहीं हुई जब पीडित पूरनपूर कोतवाली पहुचा तो पुलीस वालों ने कहा कि ऐसी शिकायद तो रोज होती रहती है पीडित के पिता के नाम पर आज भी लाब निकाल कर प्रधान वर रोजगार सेवक व ग्राम पंचायद अधिकारी आपस में मिलकर लाब को धन बाट लेते हैं मेरा नाम दीफक सरोज है और सुभा वोज में रहता हूँ हमारे उपर ग्राम परधान एलिया देवी एवाम उनके पुत्र संतोज कुमार और रोजगार सेवक द्वारा जोटी अप्लीकेशन कोतवाली में दी गई है जिसमें लिखा है कि हम तीन अजार रुपे प्रति महे ने उन से रुपे मांगते हैं और उन्होंने और वो प्रधान और रोजगार सेवक ने लिखवाया कि हम लोग उनके घर पे उसके मारने जाते हैं जिसमें चाल लोगों के नाम दर्श कराए गया है नरिंदर कुमार सरी दुरुगापरसाथ दीपक सरोज और असोब कुमार जो कि बिल्कुल जूट है कि समन्द में तेरिक दी है हम लोगों ने अपनी तरफ से समन्द में तेरिक दी है कि यह लोग गाउं में वेश्टाचार कर रहे हैं रोजगार सेवक और ग्राम प्रदान अहले दिमिल करके नरीगा का जो धन है उसका दुरुपयोग कर रहे हैं जिस ने काम किया उसको पैसा नहीं मिल ला है और जो मर मर चुके हैं उनका पैसा अभी भी बर्तमान समय में निकल ला है इसके खिलाब हम लोग उनकी जाचे करवा रहे हैं इसी के व्रोध में वो लोग हम पर ध्योंती अप्लिकेशन कोटवाली में दे रहे हैं असो कुमार मेरा नाम है सुवा वोज में रहता हूं मैं और मैंने डियम एसबी और एशडियम विकास खर्णतिकारी कोटवाली और सब को मैंने तरी दे अभी तब कोई कारवाई नहीं हुए हमारे गाउं में बरिस्टाचार पहुत है परदानों रोज आरते वग मिलकर बह नहीं निकल नहीं नहीं इस हां परम कोतवाली में रिपोर्ड लिखाने आए हैं और हमारे ओपर जूटी हम्तुदमा लेखाने के लिए हफाई यार दी घए हमें परयतर बनाया जा रहा है वह जानवाल का खत्रा है कि समन्द में आप यहां तहरीर देने आए पूरन पुर् जंदार सेवा गोट पर्दान